हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे सेवन्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number 12 perimeter and area. आज हम लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर का आपके लिए लेकर आ गए हैं लेक्चर नंबर 3, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि इसके प्रीवियस का जो लेक्चर हुआ था उसमें हमने फर्स्ट एंड सेकंड लेक्चर में बात किया था कि Perimeter कैसे निकालते हैं, और बेसिकली हमने बात किया था कि perimeter of rectangle and perimeter of square हम लोग किस प्रकार कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके बेस पे बहुत सारे एग्जांपल्स एंड एक प्रैक्टिस सेट भी आपको सॉल्व करके दिखाया था दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि आपने जरूर से वो पुराने दोनों वीडियो जरूर से देखे होंगे। आज हमारा तीसरा लेक्चर है और आज हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं हमारा second part of this chapter, जिसका नाम है एरिया। ठीक है, तो what do you mean by area? Topic name is area. ठीक है, एरिया का मतलब क्या होता है? हिंदी में अगर बात करें तो इसको बोलते हैं क्षेत्रफल। क्षेत्रफल मतलब क्या होता है कि आप कोई भी पर्टिकुलर जगह पे आप जाओगे तो उसका एक एरिया होता है, यानी कि अगर उसकी मैं लंबाई और चौड़ाई को एक साथ इकट्ठा करूं तो वो जो वैल्यू हमें मिलेगा वो क्षेत्रफल देगा हमें, यानी कि एरिया देगा। जैसे कि हम लोग जाते हैं कोई फ्लैट देखने जाते हैं, कोई रूम खरीदने जाते हैं, तो हम लोग उसका एरिया देखते हैं कितने बाई कितने का है, कितने बाई कितना मतलब क्या होता है, उसका लेंथ एंड ब्रेथ कितना है वो हम लोग देखते हैं। ठीक है, यानी कि एक तरीके से एरिया हम लोग देखते हैं कि कितना बड़ा एरिया हमें मिलेगा वहां पे रहने के लिए और वहां पे जो भी आप सामान रखना चाहते हो वहां पे रखने के लिए। That is the meaning of area, basic तौर पर बताया मैंने। ठीक है, अब ये एरिया का मतलब तो आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन हमें एरिया हमारे सेवन स्टैंडर्ड के सिलेबस के हिसाब से क्या पढ़ना है। एरिया is nothing but, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक पर्टिकुलर एरिया हम लोग कंसीडर जब करेंगे तो उसको एरिया बोलते हैं। एंड जब भी हम लोग कंसीडर करते हैं तो उसमें दो चीज सबसे इंपॉर्टेंट आता है एरिया के केस में। बाकी बहुत सारे डिमेंशंस होते हैं, बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं, लेकिन उसके बारे में हम लोग ज्यादा कंसीडर नहीं करते हैं। लेकिन मेनली जो फोकस रहना है हमें दो चीज के ऊपर, जो कि है आपका, सबसे पहले हम बात करेंगे स्क्वायर की। ठीक है, स्क्वायर के बारे में देखना है, एंड सेकंड हम लोग बात करेंगे दोस्तों किसके बारे में, रेक्टेंगल के बारे में। ये दो फॉर्मूले के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, मतलब दो ऑब्जेक्ट के बारे में पढ़ने वाले हैं। इसी का फॉर्मूला मैं आपको बताऊंगा, डिराइव करूंगा, एंड साथ ही में इसके बेस पे छोटे छोटे एग्जांपल्स कुछ है वो मैं आपको सॉल्व कराऊंगा। ठीक है, अब स्क्वायर की अगर मैं बात करें तो square is nothing but we know that square क्या होता है। जैसे कि अगर मैं उसका शेप बनाने की कोशिश करूं तो स्क्वायर का मतलब होता है that is चारों के चारों साइड क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, इसका एक साइड होगा, साइड लिख देता हूं यहाँ पे, दूसरा साइड भी साइड होगा, एंड वैसे ही बाकी के साइड भी टोटल साइड होंगे। Let's suppose मैंने मान लिया। तो इसका जो एरिया होता है ये याद रखना आप लोग, area of square is equal to side multiply by side, ये फॉर्मूला होता है उसका। ठीक है, अब area is equal to side multiply by side है, इसका मतलब क्या हो गया कि साइड बाय साइड को कैसे लिख सकता हूं मैं, area is equal to side multiply by side क्या हो जाएगा, साइड का स्क्वायर हो जाएगा, और साइड को हम लोग ए से डिनोट कर सकते हैं। ये मैंने आपको बहुत पहले भी बताया था, ये चैप्टर शुरुआत करने के पहले, यानी कि फर्स्ट लेक्चर जब हुआ था उसमें मैंने आपको बताया था कि साइड को हम लोग ए से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यानी कि area of the square will be equal to A square. इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, this is the formula. आप ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हो कि आपको कोई भी क्वेश्चन अगर दिया जाता है, लेट सपोज यहाँ पे मैं एग्जाम्पल भी आपको करा देता हूं।
साथ ही में फिर एक और बेहतरीन एग्जाम्पल है वो मैं कराऊंगा। तो लेट्स सपोज आपको यहाँ पे बोला है कि calculate, calculate area of square, आपको बोला है एरिया स्क्वायर का निकालो, ठीक है ना, calculate the area of square जिसका हमें साइड दे के रखा है 4 सेंटीमीटर, ठीक है ना, एक एक, एक स्क्वायर होगा जिसका साइड हमें 4 सेंटीमीटर देके रखा है, तो इसका एरिया निकालो। तो हम लोग का फॉर्मूला पता है, area of square is equal to side का स्क्वायर, ये फॉर्मूला पता है। तो साइड हमारा कितना दिया हुआ है, साइड दिया हुआ है 4 सेंटीमीटर, तो 4 का स्क्वायर कर दो, आ जाएगा आंसर। तो area will be equal to 4 square का कितना हो जाएगा 16, तो 16 और सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर हो गया। तो area is equal to 16 centimetre square, this will be our answer. कितना सिंपल है, विद इन 2 सेकंड और 10 सेकंड आप कंसिडर कर लो, 10 सेकंड में आपका जो आंसर है स्क्वायर का, अगर आपको एरिया निकालने पूछता है तो आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि स्क्वायर के केस का आपको समझ में आ गया होगा। वैसे हम लोग बात करेंगे रेक्टेंगल में, तो रेक्टेंगल को अगर मैं कंसिडर करूं, डायग्राम बनाने की कोशिश करूं, तो रेक्टेंगल में आपका एक साइड थोड़ा लंबा होता है, दूसरा साइड थोड़ा सा छोटा होता है, यानी कि एक होता है उसका लेंथ, ठीक है, एक होता है लेंथ और दूसरा जो होता है उसका ब्रेड्थ होता है, ठीक है ना, B R E A D T H, breadth होता है। अब लेंथ और ब्रेड्थ होता है तो हम लोग अगर मैं एरिया निकालने की कोशिश करूं, that is the area of rectangle will be equal to, आपको ये चीज याद रखना है कि अगर मैं लेंथ को, जैसे मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि लंबाई और चौड़ाई को जब एक साथ इकट्ठा कर लेते हैं, यानी कि क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो हमें एरिया ऑफ रेक्टेंगल मिल जाता है। तो लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेड्थ अगर आप करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, एरिया ऑफ रेक्टेंगल मिल जाएगा। तो area of rectangle is equal to length into breadth. In short क्या लिख सकते हैं, लेंथ को हम लोग लिख सकते हैं एल से, बी को हम लोग लिख सकते हैं बी से, तो that will be equal to area is equal to L multiply by B, ठीक है ना, एल मल्टीप्लाई बाय बी करोगे तो आपको एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो है वो मिल जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को ये पर्टिकुलर चीज भी बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा, कुछ भी इसमें सोचने वाली बात नहीं है। अगर इसका भी एक एग्जांपल कंसीडर करेंगे, सेम आपको अगर पूछता है calculate the area of rectangle, यहां पे अगर मैंने आपको पूछ लिया कि calculate the area of rectangle जिसका आपको लेंथ दिया है, समझ लो, ठीक है, जिसको आपको लेंथ दिया हुआ है, लेंथ दिया हुआ है समझ लो आपको 7 सेंटीमीटर और ब्रेड्थ दिया है आपको 4 सेंटीमीटर, ठीक है, और आपको कैलकुलेट करने बोला है एरिया, तो इजीली आपको बस फॉर्मूला याद रहेगा तो आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो what is the formula for area of rectangle, we know that area of rectangle, area of rectangle is equal to क्या है, लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ। तो लेंथ कितना है हमारे पास, 7 है, मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ कितना है, 4 है, तो 7 4 जा कितना हो जाएगा, 28 सेंटीमीटर। ये आ गया आपका आंसर। क्लियर है? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि ये भी आपको बहुत ही इजीली समझ में आ गया होगा कि कुछ भी इसमें परेशानी नहीं आएगी। और कभी भी आपको कोई क्वेश्चन पूछता है कि what is the formula for calculating the square, that is side square, what is the formula for calculating the rectangle, that is length into breadth, ये आपको बस याद रखना है, ठीक है। अब एक और ऐसे ही बेहतरीन एक छोटा सा एग्जांपल है वो मैं आपको कराऊंगा, फिर आज का लेक्चर को हम लोग स्टॉप करते हैं, ठीक है। फटाफट से देख लो ये एग्जांपल, बहुत ही बेहतरीन एंड ऐसे टाइप के एग्जांपल्स अक्सर आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसके लिए मैं आपको ये करा रहा हूं। फिर आज का लेक्चर स्टॉप करेंगे, जब भी आपको नेक्स्ट लेक्चर में लेकर आऊंगा उसमें हम लोग रियल एग्जांपल जो कि होगा प्रैक्टिस सेट का वो सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो लेट्स सपोज आपको एक क्वेश्चन बोला है और इस प्रकार डायग्राम भी बोला है आपको, ठीक है ना। एक डायग्राम आपको दिया हुआ है इस प्रकार से, एक रेक्टेंगल आपको नजर आ रहा होगा, यहाँ पे मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। For example this is our rectangle and ये रेक्टेंगल के अंदर एक और रेक्टेंगल यहाँ पे डाल के रखा हुआ है, यानी कि एक समझ लो एक गार्डन है, समझ लो ए बी सी डी नाम का, A B C D, A B C D नाम का एक गार्डन है, उसके अंदर एक और गार्डन है छोटा सा पी क्यू आर एस नाम का, ठीक है। इसका लेंथ अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे उसका जो लेंथ दिया हुआ है वो है यहाँ पे 65 सेंटीमीटर अंदर वाले का, ये जो लंबाई है 65 सेंटीमीटर, चौड़ाई जो है 30 सेंटीमीटर है, और ये दोनों के बीच का जो गैप है वो 1.5 मीटर है, ये आपको दिया है, ठीक है। 65 मीटर, 30 मीटर एंड ये 1.5 मीटर ये दिया हुआ है। और आपको कैलकुलेट करने ये बोला है कि what is the area of this particular rectangle. Rectangle में आपको एरिया निकालना है। एरिया आप कैसे निकालोगे, जैसे कि आपको दिख रहा है कि एक बड़ा रेक्टेंगल है एबीसीडी नाम का, यानी कि ये पूरा एरिया, उसके अंदर एक मैंने एक और रेक्टेंगल मारा हुआ है, यानी कि ये जो अंदर का स्पेस है वो खाली है, खोखला है, तो यानी कि आपका जो एरिया निकलेगा वो सिर्फ इसी एरिया का निकलेगा, मतलब एक जो पट्टी आपको दिख रहा होगा ये इतना दिख रहा है, मैं हाथ से दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, तो सिर्फ इसी चीज का निकलेगा। तो एरिया उस चीज का कैसे निकालेंगे, तो हम लोग को पता है कि अगर मेरे को टोटल एरिया निकालना है हमारा, ठीक है ना, अगर मुझे एरिया निकालना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, जो बड़ा वाला रेक्टेंगल है उसका एरिया अगर मैं ले लूंगा, that is area of triangle, area of quadrilateral ABCD को माइनस कर दूंगा अगर area of quadrilateral PQRS से, तो हमें क्या मिल जाएगा दोस्तों, एक तरीके से आप बोलो हमें अंदर का एरिया जो है ये वाला मिल जाएगा। तो इसका बारी बारी से एरिया निकाल लेते हैं। तो एरिया ऑफ एबीसीडी कितना हो जाएगा, एबीसीडी क्या एक रेक्टेंगल है, दिख रहा है आपको क्लियरली रेक्टेंगल है, तो यानी कि लेंथ इंटू ब्रेथ होगा उसका, ठीक है, इसका लेंथ इंटू ब्रेथ माइनस इसका भी लेंथ इंटू ब्रेथ होगा, ठीक है। अब इसका लेंथ इंटू ब्रेथ कितना होगा, लेंथ इसका कितना है आप देखोगे पूरा बड़े वाले का लंबाई कितना हो जाएगा, ये 65 है, ये कितना है 1.5 है ना, ये पूरा ये 1.5 पूरा, यानी कि ये 1.5 ये 1.5, तो 65 प्लस 3, 1.5 प्लस 1.5, ठीक है। लेंथ में बताऊं तो 65 प्लस 1.5 प्लस 1.5 ये हो गया उसका लेंथ, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ की अगर मैं बात करूं तो चौड़ाई कितना है 30 प्लस 1.5 प्लस 1.5 कितना हो जाएगा, ये 33 हो जाएगा, ठीक है ना। यानी कि अगर मैं यहाँ पे पूरा लिखने की कोशिश करूं 30 मल्टीप्लाई प्लस 1.5 प्लस 1.5 ये हो गया बड़े वाले ट्रायंगल का। अब माइनस करना है लेंथ इनटू ब्रेथ छोटे वाले का, तो छोटे वाले को तो डायरेक्टली दिया हुआ है 65 मल्टीप्लाई बाय 30, ठीक है, ये डायरेक्टली हम लोग का आ जाएगा। कर लेते हैं, तो बड़े वाले का 65 प्लस 1.5 प्लस 1.5 यानी कि 68 मल्टीप्लाई बाय ये कितना हो जाएगा 33, तो 68 मल्टीप्लाई बाय 33 को माइनस कर दोगे आप 65 मल्टीप्लाई बाय 30 कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। कैसे आएगा आंसर मैं अभी निकाल के दिखाता हूं आपको, ठीक है। तो इसको निकालने की कोशिश करेंगे हम लोग, दैट इज 68 को पहले किससे मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग 33 से, तो 68 को 33 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा जो आंसर आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है 2244, और इसको माइनस करेंगे 65 को 30 से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो 65 मल्टीप्लाई बाय 30 हमको आ रहा है 1950, ठीक है। अब ये दोनों को सब्सट्रैक्ट कर लो आप लोग, माइनस कर लो तो आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। तो 2244 माइनस 1950 आप करोगे तो आपका फाइनली आंसर आ जाएगा जो कि आ रहा है 294। तो 294 जो रहेगा वो क्या रहेगा, आपका एरिया रहेगा। स्क्वायर सेंटीमीटर है तो मीटर, मीटर है तो मीटर लिख दो, स्क्वायर मीटर, ठीक है। This is our area.
कितना सिंपल था इसको कैलकुलेट करना। उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको बहुत ही इजीली कैलकुलेट हो गया होगा। कुछ नहीं था इसमें, बस हम लोग को दो रेक्टेंगल था, एक को एक में से माइनस कर दो तो आपको एरिया मिल जाएगा। तो हमने क्या किया, बड़े वाला रेक्टेंगल को छोटे वाले रेक्टेंगल से माइनस कर दिया उसके एरिया को, तो हमें आंसर मिल गया जो कि आ रहा है 294 स्क्वायर मीटर। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये पर्टिकुलर एग्जाम्पल भी आपको क्लियर हो गया होगा। तो दोस्तों आज का लेक्चर बस इतना ही था। इसमें मैंने आपको बस एक्सप्लेन किया कि what do you mean by area of rectangle and square and किस प्रकार हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं एरिया को। एंड ऐसे टाइप के एग्जांपल्स भी पूछते हैं आपको एग्जाम्स वगैरह में, तो इसके लिए ये टाइप का करा दिया। एंड जब आएगा नेक्स्ट लेक्चर लेकर आऊंगा मैं, लेक्चर नंबर 4 जब लेकर आऊंगा तो ऐसे ही बेहतरीन टॉपिक्स के साथ लेकर आऊंगा। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा ये आपको आज का लेक्चर, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.